नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको अपनी बालकनी का व्यू दिखाने जा रही हूँ और इसमें भी मैंने बहुत मेहनत करी है और उसके बाद अब रिज़ल्ट सामने है। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि मेरा balcony garden आपको कैसा लगा। और यहाँ के जितने भी प्लांट हैं वो सब बहुत हेल्दी चल रहे हैं और सबसे अच्छे तो मेरे मनी प्लांट चल रहे हैं। छोटे छोटे कंटेनर में लगे हैं और इतनी अच्छे से ग्रोथ पकड़ लिए हैं इन्होंने कि देखते ही इनकी ब्यूटी बनती है। ये कुछ किचन के डब्बे हैं, कुछ पानी की बॉटल हैं, जिनको मैंने पेंट करके डीआईवाई बनाकर मैंने इनको सजा दिया है और जो जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लगभग तीन चार दिन से मैं इस काम में लगी हुई थी और garden, जो मेरा टेरेस garden है उस पर सिर्फ़ पानी का ही ध्यान दे रही थी, बाकी सारा फोकस मेरा balcony garden को थोड़ा सा मेंटेन करने का था। तो अब जाके ये सेट हो गया है। मेहनत तो देखिए किसी भी काम में है, जब तक मेहनत नहीं होती है तो वो रंग नहीं लाती है। तो अब देखने में इतना अच्छा लग रहा है और इसके पीछे जितनी मेहनत है वो मैं आपको तो एक स्टेप बाय स्टेप मैं दिखाती रहूँगी। तो ये देखिए पहले क्लीन है, खाली मेरा ये एरिया है। यहाँ के सारे जितने भी गमले हैं वो मैंने छत पे ट्रांसफ़र कर दिए थे कि वहाँ बारिश का पानी मिल जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पे हल्की सी बौछार ही आती है तो ये जगह भी मुझे साफ़ करनी थी, तो गमले रहते हैं तो नहीं हो पाता है। तो पहले तो मैंने इस जगह को पूरा खाली किया। पिछले साल मैंने ये स्टैंड मंगवाए थे चार, उन्हीं को ही रखा है। पहले तो मेरे इसमें बहुत सारे प्लांट लगे थे, मतलब रखे हुए थे, पर अब मैं बहुत ही मतलब सेलेक्टेड ही प्लांट यहाँ पे रखूँगी, प्लांटर रखूँगी, बाकी बहुत भीड़ भाड़ नहीं करनी है। तो देखिए मेरे garden का ये लुक निकल कर आया है, मेरी मेहनत साकार हुई है। इस समय इतना सुंदर लग रहा है मेरा बालकनी कि मन खुश हो जाता है। जब सुबह ये दरवाज़ा खोल के बाहर से ठंडी ठंडी जब हवा आती है तो दिल को बहुत सुकून मिलता है। लगता है कि जितनी मेहनत करी है वो सब सार्थक हो गई है। तो अभी मैंने लगा तो दिए थे प्लांट, पर पानी देने के लिए मैंने सारे जो छोटे छोटे गमले हैं उनको मैंने नीचे उतार के रखा है, क्योंकि इन इस नीचे रखने से क्या होता है, अच्छे से पानी पड़ जाता है, सारी पत्तियाँ धुल जाती हैं और ऊपर किसमें पानी पड़ा किसमें नहीं पड़ा ये समझ में नहीं आता है। तो पहले मैंने नीचे उतार के रख दिया है और फिर सुबह पानी डाल दिया था। अब पानी लगभग सूख गया है सारा, इनको उठा के ऊपर रख दूँगी। ग्रीन नेट मेरा इसमें यहाँ पे बराबर लगा रहता है, क्योंकि ढाई तीन बजे की बाद की बहुत सीधी धूप यहाँ पे आती है और बहुत ही ज़्यादा वो गर्म होती है। अभी ये विंडो वगैरह मुझे सब कवर करना है और जब ये कवर हो जाता है तो एरिया बहुत सुंदर लगता है। तो अभी ग्रीन नेट इसीलिए मैंने हटाई नहीं है और आगे भी नहीं हटाऊंगी। ये थोड़ी सी गैलरी है बाल मेरी बालकनी में ही, बहुत ज़्यादा जगह तो नहीं है, पर इसके जो बॉर्डर है वहाँ पे मैंने ये डीआईवाई करके बॉटल, जो ऑयल की बॉटलें आती हैं एक लीटर की, उसी में मैंने ये पर्पल हार्ट लगा रखा है और इसकी मैं पिंचिंग करती रहती हूँ। पिंचिंग करने से क्या होता है, ये बहुत घना घना लगता है और ये बॉटल बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। इस तरह से ऊपर की टिप काट के मैं हटा देती हूँ तो ये लगता ही नहीं है कि इसके नीचे बॉटल है और घना घना लगता है। वैसे भी पर्पल हार्ट की जब ऊपर की पत्तियाँ, जब ऊपर ये ग्रोथ करता है ना तो ऊपर पतली पतली पत्तियाँ निकलने लगती हैं, ब्रांचेस निकलती हैं, जो देखने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं। और इन दो दो प्लांटर में मैंने स्नेक प्लांट की छोटी वैरायटी है वो लगा रखा है। इधर मेरे ये सारे प्लांट लग रखे हुए हैं, इनकी भी मैंने कटिंग कर दी, पिंचिंग कर दी थी और कटिंग मैंने सारी यहाँ पे दो गमलों में लगा दिया था, जिसमें कि एक में तो बहुत अच्छे से चल रही है और दूसरे वाले में काफ़ी सूख गए हैं। वैसे इतनी ज़्यादा मुझे कटिंग की ज़रूरत भी नहीं थी, पर इत, पर लग रहा था कि क्यों फेंकें, लाओ लगा लेते हैं, आगे किसी को देने के काम आ जाएगी या मैं ही लगा लूँगी, ग्रीनरी बनी रहेगी। इधर भी मेरे जितने भी प्लांट हैं वो सब बहुत हेल्दी हैं, बारिश का पानी इनको मिल चुका है बहुत अच्छे से और इन्होंने ग्रोथ भी पकड़ ली। इसमें मैंने सब उनकी गुड़ाई करके वर्मी कंपोस्ट डलवा दी थी जब काम चालू हुआ था मेरे यहाँ। तो अब यहाँ पे खाली दो घंटे की इनको दो से तीन बज, तीन से चार तक की धूप मिलती है, बाकी समय खाली ब्राइट लाइट ही मिलता है, मिलती है। तो ये एरिया बिल्कुल अच्छे से, यहाँ पे सारे प्लांट बहुत अच्छे से बढ़ रहे हैं। ये बास्केट प्लांट है, वो भी इसमें भी कई सारी ब्रांचेस लग, निकल आई हैं, जबकि ये मैंने इसी साल जनवरी में लगाया था और इसकी छोटी-छोटी कटिंग मैंने कई जगह लगा दिया था। उन्होंने सब में, सबने गमले को कवर कर लिया है और ये लटकती हुई ब्रांचेस बहुत अच्छी लगती हैं और इनको भी यहाँ से जहाँ से इनके ये रूट्स निकल रही हैं, नया प्लांट बनाया जा सकता है। तो इस तरह से मेरी मेहनत अब रंग ला रही है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। जो भी मेरे चैनल में न्यू आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आप लोगों के जो प्यारे प्यारे कमेंट आते हैं वो दिल खुश हो जाता है और एक हौसला बढ़ जाता है। चलिए फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ।